दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि कुछ दिन पहले Iran के द्वारा Pakistan के बलूचिस्तान के अंदर कुछ आतंकी ग्रुपों को मार गिराने के लिए एक रॉकेट स्ट्राइक या फिर कहे तो एक मिसाइल स्ट्राइक को अंजाम दिया गया था। और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि स्ट्राइक में कई सारे आतंकियों को Iran के द्वारा मार गिराया गया और Pakistan को एक भारी नुकसान के साथ एक भारी बेइज्जती भी हुआ। तो वहीं पे दूसरे दिन पाकिस्तानी मीडिया रिपोर्टों में भी दावा किया गया है कि Pakistan की तरफ से इसका बदला लेते हुए एक स्ट्राइक को Iran के अंदर अंजाम दिया गया, जिसमें कि Pakistan के द्वारा JF-17 एयरक्राफ्ट और J-10CE एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल किया गया। अब दोस्तों, इस स्ट्राइक के बाद एक और खबर भी काफी अधिक वायरल हुआ है, जिसमें दावा किया गया कि Iran के द्वारा Pakistan के JF-17 thunder एयरक्राफ्ट को बलूचिस्तान के नजदीक मार गिराया गया। बेसिकली दोस्तों, ये जो खबर है ये social media एक्स मतलब Twitter में काफी अधिक वायरल हुआ था, जिसके बाद कई तरीके के फैक्ट चेकिंग भी हुआ और ये भी पता लगाने का प्रयास किया गया कि असल में ये जो खबर है ये सही खबर है या गलत खबर है। मतलब क्या सच में Iran के द्वारा Pakistan के जंग फाइटर को बलूचिस्तान के आसमान के ऊपर ही मार गिराया गया है। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि ये जो वायरल हुए खबर के पीछे असल हकीकत क्या है और क्या सच में Pakistan के और एक जंग फाइटर तबाह हो गया है। अब दोस्तों, कहीं पे भी ऐसा अगर लड़ाई होता है तो उसके बाद कई तरीके के खबर खास करके फॉल्स इंफॉर्मेशन और मिस इंफॉर्मेशन का भरमार होता है और इसे देखते हुए ऐसे जो खबर है उन खबरों के ऊपर डायरेक्टली बिलीव तो नहीं किया जा सकता है, लेकिन ऐसे खबर कई बार सच भी होता है और ज्यादातर बार ऐसे खबर झूठ भी होता है। Iran और Pakistan के बीच में पिछले हफ्ते जो एक बहुत बड़ा घमासान हुआ है, उस दरमियान ये भी दावा किया गया कि Pakistan के तरफ से काफी बड़े मात्रा में pre-emptive strike को अंजाम दिया गया है और स्ट्राइक के लिए Pakistan अपने एयरफोर्स के एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल किया गया। तो वहीं पे इसके बाद Iran के तरफ से भी दावा किया गया कि Iran के द्वारा Pakistan के F-16 एयरक्राफ्ट और JF-17 एयरक्राफ्टों को मार गिराया गया है। वैसे अगर देखा जाए तो इन दोनों देशों के ऊपर ही भरोसा करना सही नहीं होगा, क्योंकि Pakistan बार बार इस तरीके के घटनाओं को छुपाने का प्रयास करता है और जब भारत के तरफ से सर्जिकल स्ट्राइक और एयर स्ट्राइक को अंजाम दिया गया था तब भी Pakistan के तरफ से इन खबरों को छुपाने का प्रयास किया गया और इवन अभिनंदन वर्धमान के घटना के दरमियान तो Pakistan के तरफ से यह भी दावा किया गया कि Pakistan ने इसराइल के भी और एक पायलट को पकड़ लिया है। और दूसरी तरफ अगर Iran को देखा जाए तो Iran भी कई बार अपने लोगों को खुश करने के लिए ऐसे खबरों को फैलाता है, लेकिन दोस्तों इस बार ये कंफर्म है कि Iran के द्वारा Pakistan के अंदर एक मिसाइल स्ट्राइक को अंजाम दिया गया है। अब दोस्तों, इस तरीके का खबर कहां से ओरिजिन हुआ है इसके बारे में तो पता लगाना काफी मुश्किल होता है, लेकिन Twitter में कई सारे वेल फॉलोड हैंडल के तरफ से ऐसे खबरों को ट्वीट किया जा रहा है, जिनमें एक Twitter हैंडल के द्वारा तो 17 तारीख के दिन सुबह दस बज के इक्यालीस मिनट में एक ट्वीट करते हुए दावा किया गया है कि एक JF-17 एयरक्राफ्ट Iran के बॉर्डर के नजदीक उड़ान भर रहा था और उसके बाद से ये मिसिंग है। अब दोस्तों, 17 तारीख के इस ट्वीट में यह भी दावा किया गया कि असल में Pakistan के तरफ से Iran के बॉर्डर में JF-17 एयरक्राफ्टों को भेजा गया था और उसके बाद Iran के एयर डिफेंस मिसाइलों ने इसे मार गिराया है। वहीं पे दूसरी तरफ आप लोगों को ये भी बता दूं कि असल में Pakistan के तरफ से ये जो स्ट्राइक है इसे 18 तारीख के दिन अंजाम दिया गया था और 17 तारीख के दिन Iran के तरफ से असल में Pakistan के अंदर स्ट्राइक को अंजाम दिया गया था, जिसके बाद Pakistan के अंदर एक तरीके से हड़कंप मच गया था और पाकिस्तानी एयरफोर्स की तरफ से भी बॉर्डर के नजदीक पेट्रोलिंग को अंजाम दिया जा रहा था। जबकि दोस्तों उसी सेम Twitter हैंडल के तरफ से 18 जनवरी के दिन भी एक पोस्ट किया गया जहां पे दावा किया गया कि दो पाकिस्तानी एयरफोर्स के फाइटर एयरक्राफ्टों के द्वारा ईरानियन एयर डिफेंस के ऊपर हमला किया गया है और इसे भी Iran के एयर डिफेंस के द्वारा मार गिराया गया। अब दोस्तों 18 तारीख के दिन Pakistan के द्वारा जिस स्ट्राइक को अंजाम दिया गया था, दावा किया जा रहा है कि उसमें असल में Pakistan के तरफ से JF-17 मतलब चाइनीज मेड इन जंग फाइटरों के अलावा और एक जंग फाइटर मतलब J-10 एयरक्राफ्ट और चाइना के विंग लॉन्ग टेन ड्रोनों का इस्तेमाल किया गया था। और दोस्तों आप लोगों को बता दूं कि विंग लॉन्ग टेन ड्रोनों का रेपुटेशन तो ऐसे ही खराब है, जबकि JF-17 एयरक्राफ्टों को अगर देखा जाए तो इसका भी रेपुटेशन कुछ खास अच्छा नहीं है और J-10 एयरक्राफ्टों के बारे में तो दुनिया को ज्यादा कुछ पता ही नहीं है, क्योंकि चाइना इस तरीके के खबर को कभी पब्लिक होने देता ही नहीं है। हालांकि इसके दो दिन के बाद और एक ऐसे सिमिलर Twitter हैंडल के द्वारा मतलब 20 जनवरी के दिन ऐसे और एक Twitter हैंडल के द्वारा एक और ट्वीट किया गया जहां पे दावा किया गया है कि थोड़ी देर पहले ही Iran ने दो पाकिस्तानी एयरफोर्स के एयरक्राफ्ट मतलब एक F-16 और एक JF-17 एयरक्राफ्ट को हवा में मार गिराया है। और दोस्तों इसे लेके एक वीडियो को भी ट्वीट किया गया, जिस वीडियो में साफ साफ पता चल रहा है कि एक F-14 एयरक्राफ्ट ने हवा से एक मिसाइल को दागा है जो जाके दूसरे एक एयरक्राफ्ट को लगा। अब दोस्तों ये तो कंफर्म है कि Iran के पास F-14 एयरक्राफ्ट है, जिसे कि Iran के द्वारा 80 के दशक में अमेरिका से हासिल किया गया था, लेकिन वीडियो में जो आखिरी हिस्से में मिसाइल ने एक एयरक्राफ्ट को हिट किया है उसे देख के पता चल रहा है कि वो एयरक्राफ्ट ना F-16 है और ना ही JF-17 है। बेसिकली दोस्तों उस एयरक्राफ्ट को देख के यही लग रहा है कि वो शायद कोई दो इंजन वाले एयरक्राफ्ट है जिसके पीछे दो दो टेल राडार है, जिससे कि काफी हद तक लग रहा है कि शायद ये aircraft Sukhoi S U twenty seven class के कोई एयरक्राफ्ट हो। और दोस्तों इससे यही अंदाजा लग रहा है कि जो वीडियो को इस ट्वीट के साथ जोड़ा गया है असल में वो वीडियो किसी और घटना का है, ना कि Iran और Pakistan के बीच के कोई कॉन्फ्लिक्ट का है, क्योंकि ना Pakistan के पास सुखोई 27 क्लास के कोई दो इंजन वाले एयरक्राफ्ट है और ना ही F-16 या JF-17 जैसे एयरक्राफ्ट, इवन J-10 जैसे एयरक्राफ्ट इस तरीके का दिखता है। अब बात यहाँ पे ये है कि JF-17 एयरक्राफ्टों को लेके इस तरीके का खबर क्यों आ रहा है। तो बेसिकली दोस्तों आप लोगों को बता दूं कि जब भी कोई ऐसा लड़ाई होता है तो इस तरीके के लड़ाई को लेके ऐसे मिस इन्फॉर्मेशन और फॉल्स इन्फॉर्मेशन काफी अधिक फैलता है, चाहे वो रशिया यूक्रेन का लड़ाई हो या फिर इसराइल और हमास के बीच का लड़ाई हो। सभी लड़ाई में ऐसे मिस इन्फॉर्मेशन को अपने अपने इंटरेस्ट के लिए फैलाया जाता है, जबकि दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो Pakistan के अंदर भी ऐसे मिस इन्फॉर्मेशन का भरमार है। और दोस्तों Pakistan तो एक ऐसा देश है जिसके अंदर अगर कोई ऐसा स्ट्राइक होता है तो Pakistan तुरंत ही उसे डिनाई कर देता है।
इवन भारत के सर्जिकल स्ट्राइक और एयर स्ट्राइक को भी Pakistan के तरफ से डिनाई किया गया, जबकि बाद में Pakistan के ही पॉलिटिकल अधिकारी इवन रिटायर्ड मिलिट्री अधिकारियों के तरफ से यह स्वीकार किया गया कि भारत के तरफ से ऐसे सर्जिकल स्ट्राइक और एयर स्ट्राइक को अंजाम दिया गया था, जिसमें Pakistan को काफी अधिक नुकसान हुआ था। अब दोस्तों Iran के घटना को भी अगर देखा जाए तो इसे Pakistan के तरफ से छुपाने का भरपूर प्रयास किया गया, क्योंकि Pakistan को पता है कि इस खबर के बारे में अगर Pakistan के लोगों को भनक लगता है तो Pakistan के अंदर रिटालिएशन को लेके एक बहुत बड़ा हल्ला होगा और उसे लेके अगर Pakistan के आर्मी के तरफ से कुछ नहीं किया जाता है तो ऑलरेडी Pakistan के आर्मी को लेके जो मनोभाव Pakistan के लोगों के अंदर है वो और फुट पड़ेगा, जिसके बाद Pakistan के आर्मी के जो पकड़ है वो कमजोर होगा। हालांकि उस पकड़ को दिखाने के लिए Pakistan के तरफ से एक प्रयास तो किया गया है, लेकिन अगर इस प्रयास में Pakistan का कोई नुकसान हुआ होगा तो Pakistan इसे भी छुपाने का प्रयास अवश्य करेगा। दूसरी तरफ दोस्तों Iran के अंदर भी लगभग इसी तरीके का ही सिचुएशन चल रहा है, जहां पे अगर Iran के तरफ से इसे लेके जवाब नहीं दिया जाता है तो Iran के अंदर भी पब्लिक का सेंटीमेंट गवर्नमेंट और मिलिट्री से हट जाएगा। और ऐसे में दोस्तों Iran के तरफ से अगर अब तक कोई जवाब नहीं दिया गया है या पब्लिकली इसके बारे में जानकारी नहीं दिया गया है तो ऑब्वियसली Iran ने कुछ ना कुछ ऐसे अवश्य किया होगा जिससे Iran को सेटिस्फेक्शन अवश्य मिला होगा। अब दोस्तों बात यह है कि Pakistan तो इस बात को भी डिनाई करता है कि एक F-16 एयरक्राफ्ट को भारत के मिग 21 एयरक्राफ्ट ने मार गिराया था, जबकि फॉल्स इंफॉर्मेशन को अगर कहा जाए तो Pakistan के अंदर इतना अधिक फॉल्स इंफॉर्मेशन है कि पहले तो Pakistan के तरफ से इस बात को ही डिनाई किया गया था कि Pakistan ने F-16 एयरक्राफ्ट को भारत के खिलाफ इस्तेमाल किया है, जबकि बाद में खुद Pakistan ने ही स्वीकार किया कि F-16 एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल हुआ था। इवन दोस्तों उस दरमियान तो ये भी Pakistan के तरफ से दावा किया गया था कि खाली मिग 21 नहीं बल्कि एक सुखोई 30 एमकेआई एयरक्राफ्ट को भी Pakistan ने मार गिराया है और ये भी दावा किया गया है कि खाली अभिनंदन वर्धमान को नहीं बल्कि Pakistan के द्वारा एक इजरायली पायलट को भी कैप्चर किया गया था। हालांकि दोस्तों कई सारे मीडिया रिपोर्टों के द्वारा यह आशंका लगाया गया कि असल में वो जो कैप्चर्ड पायलट थे वो भारत के पायलट या इसराइल के पायलट नहीं थे, बल्कि वो असल में Pakistan के उसी F-16 एयरक्राफ्ट के पायलट थे जिसे कि भारत के मिग 21 एयरक्राफ्ट ने मार गिराया था और हड़बड़ी में Pakistan को ये पता नहीं लगा कि वो अपना पायलट है या फिर दुश्मन देश का पायलट है। ऐसे में दोस्तों ये कोई बड़ा बात नहीं है कि अगर Iran और Pakistan के बीच में कोई लड़ाई हुआ होगा और उसमें Pakistan को अगर कोई नुकसान पहुंचा होगा तो उस बात को Pakistan छुपा दे। इवन इससे पहले भी ऐसे कई बार घटनाएं घट चुका है जब Pakistan के तरफ से इस तरीके के एक्सीडेंट या फिर कहे तो इस तरीके के खबरों को छुपाया गया और अपने लोगों को बेवकूफ बनाया गया। चाहे इकहत्तर का लड़ाई हो जिसे लेके अभी तक भी Pakistan के अंदर प्रोपागेंडा किया जाता है, जबकि अगर हकीकत देखा जाए तो इकहत्तर में Pakistan का दो टुकड़ा हुआ था और बांग्लादेश आज एक आजाद देश है, जबकि जिस दिन Pakistan भारत के सामने सरेंडर किया था असल में उस दिन पाकिस्तानी मीडिया में ये खबर फैला हुआ था कि भारत सीज फायर करने के लिए एग्री हो गया है। अब इससे आप लोगों को अंदाजा लग गया होगा कि Pakistan के अंदर किस तरीके का मिस इन्फॉर्मेशन फैलता है और इससे ये भी अंदाजा लग गया होगा कि अगर ऐसा F-16 या JF-17 एयरक्राफ्टों को लेकर मिस इन्फॉर्मेशन फैला होगा तो ये कोई बड़ा बात नहीं है, और अगर ये बात सही भी होता है तब भी Pakistan के तरफ से छुपाना भी कोई बड़ा काम नहीं है। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि क्या सच में Iran और Pakistan के इस लड़ाई में Pakistan के एयरक्राफ्टों को Iran के द्वारा मार गिराया गया होगा या फिर ये संपूर्ण रूप से एक फॉल्स न्यूज है? कमेंट करके अपनी राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।